गुड मॉर्निंग बच्चों, आपके पास एक्सरसाइज सात दशमलव दो का क्वेश्चन नंबर तीस, तीसरा है। ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें बराबर भुजाओं ए सी और ए बी, ठीक है। तो आपके पास ये भुजा ए सी और ए बी क्या है बराबर है, इसलिए इसमें मैंने क्या कर दिया, ये सेम साइन लगा दिए, ठीक है। पर क्रम से शीर्षलंब बी ई और सी एफ है। ए सी पर जो शीर्षलंब है बी ई है और ए बी पर आपके पास शीर्षलंब सी एफ है, ये आपके पास, इसलिए ये क्या है नाइन्टी डिग्री के एंगल है। आपने दिखाना है कि ये शीर्षलंब बराबर हैं, means B E equal to C F आपको क्या करना है, दिखाना है। तो इसका हल आ जाएगा आपके पास, दर्शाना है, दर्शाना है, क्या दर्शाना है आपने, B E is equal to C F, B E is equal to C F, ठीक है। तो आपने देखना है ये B is equal to C F किस वाले ट्रायंगल्स में आते हैं। आपके पास ये जो वाली ट्रायंगल बन रही है आपके पास, ये देखिए ट्रायंगल ए बी ई, ये ट्रायंगल जिसको मैं ब्लैक पेन से दिखा रही हूँ, ये ए बी ई और आपके पास ये, ये वाली ट्रायंगल ए एफ सी, ठीक है, ये वाली ट्रायंगल, और नीचे वाली ट्रायंगल्स भी ले सकते हो आप, बी ई सी और बी सी एफ, ये भी ले सकते हो। और इसमें भी आपने तीन चीज़ें क्या दिखानी है, बराबर दिखानी है। लेकिन मैं ये वाली ट्रायंगल ले रही हूँ, कौन सी triangle, triangle A B E और ट्रायंगल कौन सा, ए सी एफ, ये दो ट्रायंगल्स ले रही हूँ मैं। तो यहाँ से आ जाएगा, इन दोनों को सर्वांगसम दिखाना है, ट्रायंगल ए बी ई और ट्रायंगल ए सी एफ में क्या क्या बराबर है आपके पास, ए सी एफ में। अभी देखिए आपके पास A B, triangle A B की साइड होगी और ए सी आपके पास ट्रायंगल ए सी एफ की साइड होगी, ठीक है ना। ए बी किसकी, ट्रायंगल ए बी ई की साइड, और ए सी किसकी है, ट्रायंगल ए सी एफ की साइड होगी, ठीक है। जो आपके पास क्या दे रखा है, इक्वल दे रखा है, A B is equal to A C. Question में क्या है, दिया है, क्वेश्चन में क्या है आपका, दिया है, ठीक है। क्वेश्चन में क्या है आपके पास, ये दिया है। दूसरा क्या इक्वल है आपके पास, आपके पास देखिए ये एंगल, ये वाला एंगल, क्योंकि क्या शीर्ष लंब है, बी ई क्या शीर्ष लंब है, तो angle A E B triangle A B E में और एंगल ए एफ सी किस ट्रायंगल में, ट्रायंगल ए एफ सी में क्या है, प्रत्येक 90 डिग्री। तो आपके पास angle A E B, angle A E B is equal to angle A F C, ठीक है, प्रत्येक 90 डिग्री। क्योंकि क्यों है भाई ये 90 डिग्री, क्योंकि बी ई और सी एफ के आपके पास शीर्ष लंब हैं। शीर्ष लंब क्या होता है, शीर्ष से सम्मुख भुजा पर डाले गए लंब को हम क्या कहते हैं, शीर्ष लंब कहते हैं, ठीक है ना। तो 90 डिग्री का, तो सम्मुख भुजा पर क्या करता है, ये 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। तो आपके पास ये क्या आ गया, 90 डिग्री के आगे, प्रत्येक 90 डिग्री के आगे। तीसरा आपके पास ये देखिए, ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल, ठीक है, ये इस ट्रायंगल में भी है और इस वाले ट्रायंगल में भी है, तो ये दोनों का क्या हो गया, कॉमन एंगल हो गया। तो कौन सा angle, angle B A E B A E, B A E is equal to आपके पास ट्रायंगल एच सी एफ में क्या लिखेंगे इसको, सी ए एफ लिख सकते हैं या एफ ए सी लिख सकते हैं आप, ठीक है ना। तो सी ए एफ, ठीक है, ये क्या है आपका उभयनिष्ठ कोण हो गया, उभयनिष्ठ कोण, उभयनिष्ठ कोण, ठीक है। तो इसका मतलब क्या, आपने एक साइड और दो एंगल इक्वल दिखा दिए, एक आपने दिखाया A B is equal to A C, एक ही एंगल और ये एंगल, ठीक है। लेकिन आपके पास ये जो एंगल है तो ये दोनों क्या कहते हैं एक ही साइड पर नहीं बन रहे हैं। ये वाला एंगल मान लिया दोनों क्या कहते हैं, ये भुजा ए बी पर, ये ए सी पे बन रहा है, ठीक है। फिर ये वाला जो एंगल है ये दूसरी भुजा पे बन रहा है, ठीक है। तो दोनों दोनों एंगल्स क्या हैं, अलग अलग भुजाओं पे बन रहे हैं, इसलिए triangle A B E, triangle A B E सर्वांगसम है आपके पास ट्रायंगल ए सी एफ के। किस नियम के द्वारा लिखेंगे आप, ए ए एस, क्योंकि आपके पास ये जो दोनों एंगल्स हैं अलग अलग साइड के ऊपर बन रहे हैं, ठीक है, इसलिए लिखेंगे इसको ए ए एस सर्वांग समता नियम, सर्वांग समता नियम द्वारा। जब ये दोनों ट्रायंगल्स आपने सर्वांगसम प्रूव कर दी तो इनके बचे हुए जो पार्ट्स हैं वो क्या होंगे, बराबर होंगे। हमको क्या चाहिए था, बीई, तो बीई किसका पार्ट है आपके पास, बीई किसकी भुजा है, ट्रायंगल ए बी की भुजा है, और सी एफ किसकी भुजा है आपके पास, ट्रायंगल ए सी एफ की भुजा है। तो इसलिए ये दोनों किसके द्वारा इक्वल हो जाएंगे, बाय सी पी सी टी। तो B E is equal to C F, B is equal to C F by C P C T, जो हमको क्या करना था, प्रूव करना था। Thank you.